तो देखे दोस्तों गाजर का टेस्टी और हेल्दी हल्वा हमारा बन करके तयार हो क्योंकि हमने इसमें चीनी का अस्तमाल नहीं किया है हमने इसमें खांड का अस्तमाल किया है तो खाने में यह हल्वा बहुत टेस्टी लगता बहुत ही जल्दी बन करके तयार हो जाता तो बनाज बनाएंगे सबका फेवरेट और सर्दियों का स्पेसल गाजर का हल्वा तो गाजर का हल्वा बनाने के लिए मैंने डेड़ किलो गाजर लिया गाजर को मैंने छील लिया चीने के बाद इनको दो लिया हमें गाजर जो लेनी है बिल्कुल पतली गाजर लेनी है और लाल झाल गाजर लेनी आ है, जब पतली गाजर हम लेते हैं तो इसमें यलो वाला पार्ट होता है, वो बहुत कम होता, जिससे हम हल्वा बनाया तो गाजर हमें पतली ही लेने ज्यादा मोटी गाजर का इस्तमाल नहीं करना तो मैंने ये डेड़ किलो गाजर लिये इन गाजर को हमें काट लेना तो आज जो हम हल्वा बना रहे हैं वह हल्वा हम कुपकर में बनाएंगे जिसको बनाने में बहुत कम समय अब हम जितना हमने गाजल लिया है उतना ही हमें दूद लेना मैंने डेड़ किलो गाजल लिया तो हमने डेड़ लीटर ही दूद लिया अब इस दूद को हम पहले कड़ाई में डालेंगे देखे मैंने गैस पे कड़ाई रखे कड़ाई में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इ इस तरहें दूद को पकाने से दूद हमारा लगता नहीं है और दूद में स्मेल नहीं आती है तो यह मैंने 1.5 लीटर दूद का इस्तमाल इसमें कर रहे हैं तो देखें कड़ाई में मैंने दूद को डाल लिया अब हम इसको पकाएंगे और इसको गाड़ा करेंगे मैंने इसमें फुल क्रीम दूद का इस्तमाल किया, आप इसमें कोई सा भी दूद ले सकते हैं, आप इसमें गाय का दूद भी ले सकते हैं, भैस का दूद भी ले सकते हैं, मैंने इसमें भैस का फुल क्रीम दूद का इस्तमाल किया, अब इतने हमारा ये दूद पक करके गाड डालेंगे तो गाजर को घी के साथ 3-4 मिनिट के लिए अच्छे से भूनेंगे जिससे की गाजर में एक सोंधी-सोंधी खुशबू आने लगेगी और जो हल्वे का जो टेस्ट है वो भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा तो इसको 3-4 मिनिट के लिए हम भून लेंगे तो ग जब तक हमारी गाजर गलके तयार होती है अब हम अपना दूद्ध करते हैं कि हमारा दूद भी पका है या नहीं पका है तो देखे, दूद में हमारे उबाल आ चुका है, और दूद हमारा गाड़ा होने लगा है, इसे हमें बिल्कुल रबडी की तरह गाड़ा कर लेना है, देखे, दूद हमारा गाड़ा होने लगा है, अब हम देखेंगे कुकर की तरफ को, तो कुकर में हमारे 5-6 सीटिया आ और इसकी स्टीम को हम अपने आप ही ठंडा होने देंगे इसको हमें स्टीम नहीं निकाल लिए जब तक ये स्टीम अपने आप ही निकल नहीं जाती तो देखे कुकर हमारा ठंडा हो चुगा और इसकी स्टीम भी देखे निकल चुकी है आप इसको हम खोड लेंगे तो देखे गाजर को एक बार चेक करेंगे कि गाजर हमारी गली है या नहीं, तो देखे, गाजर हमारी एकदम से मैश हो रही है, अब हमें इस तरह का पटेटो मेशर लेना है, ना हो तो आप बड़ी रई भी ले सकते हैं, या जिस से घोटना होता है, जिस से साग घोटा जाता आप वो तो इसको Spotify कर लेंगे और गैस को ओन में सबी जाल को बहुत अच्छे से मैश करेंगे वह इसी तरह सेहां पर्पते रहेँ और सक चेक लेए सब्सान करेंगे तो देखे, दूद हमारा अच्छे से गाड़ा हो चुका है, इसमें हम एक चम्मत दही डालेंगे, यह मैं इसमें एक चम्मत दही डाल रहे हूं, और दही डालने के बाद इसको हम हिलाते रहेंगे, इससे दूद हमारा फटेगा नहीं, लेकिन इसमें दाने दाने बन तो दूद को मीडियम गैस पे चलाते हुए इसे पकाते रहेंगे देखिए इसमें बिल्कुल दाने-दाने होने लगे हमारे दूद में तो जैसे इसमें दूद में दाने-दाने हो जाएंगे तो गैस को बंद कर देंगे फिर अभी हम इसे दो मिनिट के लिए और पकाएंगे हल्वे को हमें अब अच्छे से पकाना है तब तक इसका पानी खतम ना हो जाए देखे हल्वे में जो हमारा दूद हमने डाला था वो सारा सूखने लगा अब इसमें डालेंगे एक कटोरी देसी खांड आप चाहे तो इसकी जगा पे चीनी का अस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन म मैंने इसमें खांड का स्तमाल किया है खांड डालने के बाद हमारा हमेरा हल्वा थोड़ा सा लीकविड हो गया अब ही हम इसको ओर पकाएंगे ऺकिए हल्वे में हमारा जो कहले पानी था, वो हम सारा सूख चु만 है अब आप इसको हम यह तो कडाई में डालेंगे यह जो लिए तेज गास पर पकाईंगे देखिए अब इसमें अब एक दम पैन चोड़ दिया है अब गैस को बंद कर देंगे और कडाई को उतार लेंगे देखिए हल्वा हमारा अच्छी से पक चुका अब देखिए गैस पेखेंगे पैन में आधा चम्मच देसी गही डालेंगे य अब गरम हो चाए तो इसमें हम ये ड्राय फूट्स डालेगे विलिए मैं अच्छी से भून लेंगे तो देखिए काजु बदाम हमारे भून चुके है इसको हम हल्वे में डालेंगे और इनको मिक्स कर देघव थेटाइगे अब इस हल्वे को हम सर्फ करेंगे तो सीजन का पहला हलवा मेरव बनकर के तयार हो चुका है, कमेंट बोक्स में बताइगा आप इसको कब बनाएंगे, तो रेसिपी अगर पसंद आ है तो ट्राइ कीजेगा और कमेंट बोक्स में जरूर बताइए आपको इस रेसिपी कैसी लगी, ऐसी ही टेस्टी और आसान देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजे, साथ मही बेल आइकन को प्रेस कीजे, जिससे की आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले, तो दोस्तो ऐसी ही टेस्टी और आसान रेसिपी के साथ फिर्म रुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक थैंक यू और बाइ